नमस्कार मैं नामा लोग है आप लाइप स्टीज देख रहे हैं जेडियू के रास्टे अध्यक्ष और जेडियू संसदिय दलके नेता ललन सिंग ने आज लोग सभा में जातिय जंगन्ना को लेकर के सवाल खड़े की हैं और यह मांग की है कि जातिय जंगन्ना होनी चाहिए 1931 के बाद सिर्फ बाते होते रही लेकिन जातिय जंगन्ना नहीं हुई क्योंकि जो विकास का रोड मैप होगा जो लोगों के लिए सूचना है सरकार जो योजनाय बना रही हैं उसका लाब सभी तपके के लोगों को मिल सके इन तमाम मुद्दों को लेकर ललन सिंग ने प्रश्घ के अमामले में माराठा समाज के मामले में सर्वोच नेयाले ने एक क def ơi को संभिधान के 102 संसोधन का transistor तो उसके आलोग में ये 127 संसोधन लाना पड़ा है मानपिया देजंशन चौजरी जी बोल रहे थे उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि संव्धानच संफूधन से राज्यों का अधिकार लिए गया यहला है वह विधे अगोषा संविधान कीया गया अं इसनल से और आपने तो गभी नहीं उसको संविधानिक दर्जा देने यह के लिए अंसनल सिंट बैकव्ड्रन तो पहले से भी था कई वर्सों से है लेकिन कहां आपने तो कभी नहीं उसको संवेधानिक दर्जा देने की बात सोची इस सरकार की ये प्रतिवधता थी कि OBC के प्रति हमको न्याय करना है इसलिए National Backward Class Commission को संवेधान के 102 संसुदन से उन्होंने संवेधानिक दर्जा देने का काम अब आप 127 संवेधान सरकार की नियत है आप सरकार की नियत पर सवाल उठा रहेते हैं हम तो कह रहे हैं कि सरकार की नियत इतनी साफ है कि जब सरकार ने Review Petition फाइल किया Review Petition डिसमेश हुआ सरकार 127 संवेधान संसोधन विधियक लेके सदन में आई है ये सरकार की नियत है और अगर नियत साफ हो तो सुधार की लगतार संभावनाएं रहती है और सरकार की नियत साफ है इसलिए सरकार ने 127 संवेधान सथोधन विधियक के माध्यम से नियत साफ कर दिया साथ है तो इसलिए महोदिया हमारी पार्टी के एक और सदस को बोलना है इसलिए हम आपका ज्यादा समय नहीं लेंगे लिगिन हम एक बात और करें हमारी मांग है सरकार से और हम लोग मांग करते रहें पहले स से भी मांग कर रहें हमारे पार्टी के निता बिहार के मुक्रमंत्री आधरीने नितिस ओबी सी को आप पूंतह नहीं दे पाएं जब तक 1931 में जातिये जनगन्ना हुआ है और 1931 के बाद आज तक जातिये जनगन्ना नहीं हुए आप जनगन्ना कराने जा रहे हैं हम आपसे मांग करते हैं कुनेश 21 के बाद दो हज़ार बाईस में जातिये जनगन्ना कराते हैं यह व्रम यह व्रम भी गलत है कि उससे कोई समाज में भेदवा हो नहीं समाज के हर तबके की आवादी बढ़ी है अगर आज जितने समाज के हर तबके के लोग जितनी आवादी का आकलन करते हैं अगर उन सब को जोड़ दिया जाए तो हिंदुस्तान की आवादी का तीन गुना आवादी हिंदुस्तान म हो जाए लेकिन एक बार जानना जिरूब है यह आवस्चेक है तो इसलिए हमारी मांग है कि जातिये जन्गन्ना कराई जाए और अपनी हम इस मांग के साथ साथ एक सो सताइस में समिधान संसुजन विद्यक का पूर्णता समर्थन करते हैं बहुत बहुत धन्युक्त अपने सुना जेडियों के रास्टे अध्यक्ष और संसदिये दल के नेता राजीव रंजन सिंग उफललन सिंग ने लोग सभा में अपनी बातों को रखते हुए तमाम करें बातों का दिप्र किया वहीं ओवी सी को जो अलक्षन दिया रहा है इसके बाद क्या बिहार में जेडियू जो की सत्ता में बैठी हुई है राजय सरकार अपनी खर्चे पर जाती जन्दना कराएगी या फिर केंदर सरकार जेडियू जो कि अलाइंस पार्टनर है इंडिये की उनकी बातों को मानेगी बैठाल कह नहीं सकते हैं कुछ भी लगन सिमिया क्या कुछ का हमने आप